दोस्तों एक बार फिर आप सभी के लिए लेटेस्ट अपडेट लेकर आ गया हूं कानपुर विश्वविद्यालय की तरफ से। और इस कानपुर विश्वविद्यालय की तरफ से क्या बताया गया इस नोटिफिकेशन में, इसी पे डिस्कस करने वाला हूं। तो दोस्तों जैसे बहुत सारे स्टूडेंट के कन्फ्यूजन्स थे, बहुत सारे स्टूडेंट्स के कमेंट्स भी आ रहे थे कि सर हमारे एग्जामिनेशन जो बचे हुए हैं कब से कराए जाएंगे, क्या हमारे एग्जामिनेशन कराए जाएंगे कि नहीं कराए जाएंगे। तो ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट के कमेंट आ रहे थे। तो फिलहाल आज का जो हमारा वीडियो है, आज का जो हमारा टॉपिक है वो उसी से रिलेटेड है कि आपके एग्जामिनेशन जो कराए जाने वाले हैं, साथ ही में आपके एग्जाम सेंटर कहाँ बनाए जा रहे हैं, इसी के बारे में आप सभी को सुचारू रूप से सही रूप से बताऊंगा। तो चलिए स्टार्ट। तो जैसा कि स्क्रीन पर देख रहे हैं, मेंशन है छत्रपति साहू जी महाराज विश्वविद्यालय कानपुर। यहाँ मेंशन किया गया है कार्यालय ज्ञाप दिनांक जिस डेट को आपका ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है। और नीचे स्क्रॉल करेंगे तो मेंशन है विश्वविद्यालय सत्र 2023-24 की बीएससी कृषि प्रथम, तृतीय, पंचम और सप्तम सेमेस्टर तथा एमएससी प्रथम तृतीय सेमेस्टर की परीक्षाएं जो आपके कराई जाने वाली हैं उसके आप सभी के लिए परीक्षा केंद्र सूची विश्वविद्यालय के वेबसाइट पर उपलब्ध करा दी गई है। कृपया आप सभी से अनुरोध है कि आप अपना नोडल सेंटर या फिर आप अपना एग्जामिनेशन सेंटर देख लें और अपना टाइमिंग से पहुंचकर आप अपने एग्जाम को सक्रिय रूप से आगे बढ़ाएं। दोस्तों कहने का मतलब ये कि आपके जो बीएससी कृषि के और साथ ही में एमएससी कृषि के जो आपके एग्ज़ाम बचे हुए हैं प्रथम, तृतीय और प्रथम और तृतीय और सप्तम सेमेस्टर के, उसका एग्जामिनेशन सेंटर लिस्ट जारी कर दी गई है, जिसमें कुछ आपका इस प्रकार से सेंटर लिस्ट दिया हुआ है। और आप चाहे तो डाउनलोड कर सकते हैं, जो कि लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उपलब्ध करा दूंगा, वहां से भी क्लिक करके देख सकते हैं। बाकी आपको मैं बता भी देता हूं कि टोटल कितने एग्जाम सेंटर बनाए गए हैं। टोटल 20 एग्जामिनेशन सेंटर बनाए गए हैं। अब बात आती है कि एग्जामिनेशन सेंटर कौन कौन से कॉलेज इन्वॉल्व है। जैसे मैं आपको बता दूं कि जनता महाविद्यालय अजीतमल औरैया, इसके जो ऑल सभी स्टूडेंट का एग्जामिनेशन आपका बनाया गया सो केंद्र ही होगा। और वहीं BGMPG college Dibaipur Auraiya, इसमें दो विद्यालयों का नाम मेंशन किया गया है, श्री राम कुमार और फिर माँ आर के देवी महाविद्यालय। तो ये दो महाविद्यालयों का एग्जामिनेशन VGMPG college Dibiya में कराया जाएगा। तो इसी क्रम में और नीचे जाएंगे तो चौधरी चरण सिंह डिग्री कॉलेज इटावा, इसके टोटल 4-5 कॉलेज को स्टूडेंट का एग्जामिनेशन यहाँ कराया जाएगा चौधरी चरण सिंह डिग्री कॉलेज में। तो कहने का मतलब यह है कि दोस्तों आप इसमें देख सकते हैं मेल फीमेल और ऑल दोनों स्टूडेंट हो सकते हैं, जहाँ छात्र छात्राएं दोनों हो सकती हैं। कहीं कहीं सिर्फ स्टूडेंट अलाउड है, कहीं कहीं सिर्फ छात्राएं ही अलाउड हैं। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि आप अगर फुल डिटेल्स में देखेंगे तभी आपको समझ में आएगा, अगर नहीं देखेंगे तो आपको समझ में नहीं आएगा। अगर आपको कोई डाउट लगे तो आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और बाकी तो मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उपलब्ध करा दूंगा लिंक, वहां से भी क्लिक करके देख सकते हैं। तो दोस्तों रहा ये कानपुर का यूनिवर्सिटी का लेटेस्ट अपडेट, और इसी प्रकार से अपडेट पाने के लिए चैनल ANSH STUDY GURU से जुड़े रहें। धन्यवाद।